मेरा नाम है अयाज उद्दिन शेक मैं अपने न्यू बंबे न्यू मुंबई महानगर पाली का स्कूल नंबर 18 सान पड़ा में हम हूँ प्रिंसिपल हूँ और यह मेरा प्राइमरी सेक्षन है जिसके अंदर बालवाडी से लेके आठवी तक के बच्चे यहाँ पर पड़ते हैं तकरिबन 765 बच्चे यहाँ पर मेरे पास हैं स्कूल के अंदर और आज यहां स्कूल के अंदर ड्राइंग कॉंपेडिशन चल रहा है तकरिबन इसमें चौथी से लेके आठवी तक के बच्चों ने हिस्सा लिया है और 110 बच्चे इसमें पार्टिसिबंट कर रहे हैं और साथ ही यहां के बच्चे हमेशा ड्रॉइंग में हो या किर्केट के मैदान में हो या खेल में हो, कबड़ी में हो यह हमेशा फस्ट आते हैं गए साल में भी हमारे बच्चे जो है कबड़ी के अंदर फस्ट आया थे हमारी स्कूल सोच्चता के अंदर भी पूरे न्यू बंबे के अंदर सेकंड नंबर से आई थी और तुर्भा वाड के अंदर पहले नंबर से आई थी मुंसिपल कार्पोरेशन की तरफ से यानि शिक्षन मंडल की तरफ से हमारे यहां जो है वो एक कंप्यूटर लैब है मेरे वहाँ लाइबरेरी है इसके अलावा तमाम क्लास के अंदर अभी इस साल डिजीटल क्लास हो गई भी यानि मेरी पूरी स्कूल जो है वो पूरी डिजीटल स्कूल हो चुके है यह बहुत बड़ी खुशी की बात है हमारे एजुकेशन की जो गुनवत्ता आगे बढ़ाना है बच्चों में जो गुनवत्ता का प्रोग्रेस बड़ाना है उसके लिए यह सीजे बहुत हमारी काम आने वाली है और कल का जो है कल हमारे सेंटरल गवर्मेंट की तरफ से निया भारत सरकार की तरफ से जो सुच्चता अभियान यहाँ पर हम लोग मनाते हैं मनाये जाता है उसके अंदर कल हमारी महारेली है यहाँ पर हमारे पैरेंट्स लोग है इसके अलावा हमारे जो कौंसलर है यह सब इसमें शामिल होंगे पहले हम पूरे मैदान और आसपास के इलाके की सफाई करेंगे और इसके बाद में हमारी महारेली निकलेगी उस महारेली के अंदर हमारे बच्चे जो है वो एक नाटक भी पेश करेंगे एक गीत सोच्चता के आधार पर गीत पेश करेंगे और इसके अलावा सब लोगों को जागरूद करने के लिए और सोच्चता का मैसेश पहुँचाने के लिए घर घर पे घाके और दुकानों में भी जाके जो सोच्चता की शब्द है वो शब्द भी हमारे बच्चे लेने वाले हैं साती सब लोगों को हम शब्द देंगे और ये ऐसास दिलाएंगे कि वे हमारे देश को, हमारे वार्ड को साफ रखो हमारे देश को साफ रखो और इसी के साथ हमारी सोच्चता अभियान जो है ये काम्याब होगी और मुझे उम्मीद है कि इस साल हमारी निव बंबे 2019 में सोच्चता में पूरे हिंदुस्तान के अंदर, पूरे भारत देश के अंदर पहले नमबर पे होगी